साथियों को नमस्कार। तो हमारे YouTube channel PRATAP CLASSES पर आपका स्वागत है। आज आपको पता है वन रक्षक का 11 दिसंबर को दूसरी पारी का एग्ज़ाम हो चुका है, तो उसकी यहाँ पे आपको 100% यहाँ पे सटीक Answer key करंट जीके और Rajasthan GK की एकदम हम चर्चा करेंगे। 10-12 मिनट की आपको क्लास रहेगी। सभी विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। अपने देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आए हैं। आज के करंट के भी बड़े ही शानदार क्वेश्चन आए हैं। तो स्टार्ट करें आज की क्लास। देखिए शुरुआत करते हैं दूसरे क्वेश्चन से। देखिए राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री कौन बना? तो ये बना था गोकुल लाल असावा। कौन बने? राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री गोकुल लाल है ओसावा। सीधे हम चर्चा करते रहेंगे। चार नंबर में साइंस का क्वेश्चन, उसके बाद में देखो करंट का। राजस्थान के किस जिले में यूरेनियम प्रोजेक्ट स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा सीकर जिले के अंदर यूरेनियम प्रोजेक्ट। उसके बाद में 28 मई 2022 को देश में अपनी तरह का पहला सौर पवन संकर विद्युत संयंत्र ये स्थापित किया जाएगा जैसलमेर के अंदर, आपको पता है। उसके बाद में चलते हैं चंग नृत्य। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन आया है। चंग नृत्य शेखावाटी, कितनी बार आपने पढ़ा है? चंग नृत्य है शेखावाटी का प्रसिद्ध है। उसके बाद में देखो ताम्रवती नगरी के नाम से जानी जाती है आहड़ सभ्यता। कौन सी? आहड़ सभ्यता जानी जाती है। और ये देखो चीर पटोरी क्या है? तो चीर पटोरी ध्यान रखना साड़ी है। ये क्या है? साड़ी है एक प्रकार की, ध्यान रखना चीर पटोरी। उसके बाद में अपने चलते हैं राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान अविका नगर टोंक। भेड़ और बकरी दोनों का ही राष्ट्रीय अनुसंधान है अविका नगर है टोंक के अंदर। उसके बाद में देखो यहाँ पे सुमेलित नहीं है, खनिज और खनन क्षेत्र, तांबा खेतड़ी सही है, लोहा अशक मोरिजा बनोला बिल्कुल सही है, सीसा जस्ता जावर सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो ये देखो टंगस्टन पलाना में नहीं है यहाँ पे, ये ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना। उसके बाद में किस जिले में सरस डेयरी ने 17 अगस्त 2022 को अपनी स्वर्ण जयंती बनाई? ये है जयपुर के अंदर। कहाँ पर है? जयपुर के अंदर। आगे हम चलते हैं, स्वास्थ्य विभाग राजस्थान ने तपेदिक टीबी खत्म करने को लक्ष्य रखा है, तो ये 2025 तक आपको पता है लक्ष्य रखा है। उसके बाद में चलते हैं ताम्रवती, ताम्रपत्र से रानी कर्मावती जौहर का पता चलता है चीकली ताम्रपत्र से, ये भी बिल्कुल सही है यहाँ पे। उसके बाद में अपने चलते हैं यहाँ पे, ये देखो जोधपुरा सभ्यता किस नदी के तट पर है? तो जोधपुरा सभ्यता आपको पता है जयपुर के अंदर साबी नदी पर है स्थित है। राजस्थान में अकबर का किला अजमेर के अंदर है, यहाँ पर है अकबर का किला अजमेर के अंदर। उसके बाद में मेवाड़ के किस महाराणा ने पिछोला झील में जगनिवास नामक महल बनवाए? तो जगत सिंह द्वितीय ने बनवाए थे। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन आए हैं।
उसके बाद में साइंस के आप देख लेना। उसके बाद में प्रसिद्ध चित्रकार साहिबराम किस चित्रकला शैली से संबंधित है? जयपुर शैली से। ये मैंने क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से करवाया है। उसके बाद में चंबल बनास की है, यहाँ पे सहायक नदी बतानी है, बनास बेड़च की है, लूणी सुकड़ी की है, लेकिन काली सिंध कोठारी यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद में अपने चलते हैं भगत पंथ के प्रतिपादक गोविंद गुरु, ये मैंने आपको अभी कल परसों क्लास करवाई थी किसान आंदोलन में। उसके बाद में चलते हैं अपने, ये बता दिया सत्ताईस नंबर देखो, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस वाला क्वेश्चन आ गया ना, राजपुताना में एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन है? जॉर्ज पैट्रिक है लॉरेंस। बजाज सागर बांध, ये ध्यान रखना माही नदी पर है, किस पर है? बजाज सागर बांध माही नदी पर। उसके बाद में यहाँ पे देखो चोटियों की ऊंचाई के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, आपको यहाँ पे व्यवस्थित करना है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बी नंबर, टोडगढ़, खो, नागपाड़ और बहरांच, ये हो जाएगा इसका दो नंबर। उसके बाद में अपने चलते हैं सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य, आपको पता है प्रतापगढ़ जिले के अंदर स्थित है। तीस नंबर आ चुका है। इकतीस नंबर देखो, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तांबा सिंघाना बिल्कुल सही है, सीसा जस्ता बिल्कुल सही है, ये ये भी सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो इसने पूछा है, सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में चलते हैं, ये देखो आमेर के शासकों में किसने तीन मुगल बादशाह जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब तीनों की सेवा की थी? और वो था मिर्जा राजा जय सिंह। कौन था? मिर्जा राजा जय सिंह इसका राइट आंसर है। उसके बाद में अपने चलते हैं तैंतीस नंबर क्वेश्चन, माही नदी के बाएं किनारे सहायक नदी कौन सी है? ईरू नदी है, ध्यान रखना कौन सी है? ईरू नदी है। इसके बाद में मंगला तेल क्षेत्र आपको पता है बाड़मेर के अंदर है, यहाँ पर है बाड़मेर में। और फड़ चित्रण के लिए आपको पता है जाना जाता है शाहपुरा। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन आया है, ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। किस झील का निर्माण अठारह सौ इक्यानवे बानवे के दौरान अकाल राहत कार्यों के तहत करवाया गया? वो थी फोय सागर झील। कौन सी थी? फोय सागर झील थी, इसका ध्यान रखना। उसके बाद में ये मैथ का क्वेश्चन आ गया, अपने चलते हैं, ये देखो आयुर्वेद वाला आ गया ना करंट का क्वेश्चन। राजस्थान के पहले आयुर्वेद चिकित्सा स्वास्थ्य और कल्याण के अंदर की आधारशिला खमनोर राजसमंद के अंदर रखी गई। ये पिछली बार भी वनरक्षक के अंदर भी पिछले क्वेश्चन पेपर हुए तो उसमें आया था। मेजा बांध कहाँ पर है? कोठारी नदी पर है, अभी बड़ा ही शानदार। उसके बाद में कौन सा तार वाला वाद्य यंत्र नहीं है? तार वाला, तार वाला इसमें हो जाएगा तासा। कौन सा नहीं है? तासा इसमें तार वाला, ठीक है। ये हो गया चालीस नंबर। उसके बाद में अपने चलते हैं इकतालीस कामड़िया पंथ। ये देखो कामड़िया पंथ के संस्थापक कौन थे? संत रामदेव। ये देखो संत बना दिया इनको भी लोक देवता हुई। उसके बाद में ये देखो पलाण मोहरा गोरबंद परचनी राजस्थान में किए किसके? ऊंट के आभूषण है। गोरबंद नाम सुन लिया तो ऊंट इसका करेक्ट हो जाएगा।
उसके बाद में ये साइंस का क्वेश्चन आ गया। अपने चलते हैं भाखड़ा नांगल परियोजना राजस्थान के कितने प्रतिशत हिस्सेदारी है इसकी? पंद्रह पॉइंट दो परसेंट। ये आपको शानदार क्वेश्चन आया इसमें। उसके बाद में चलते हैं राजस्थान में निम्नलिखित किन स्थानों को विंड एनर्जी फार्म प्रोजेक्ट के तहत पवन ऊर्जा के मार्गदर्शन चुना गया? इसका हो जाएगा ध्यान रखना जैसलमेर, देवगढ़ और फलोदी, ये हो जाएगा इसमें सी नंबर उत्तर इसका। उसके बाद में 2021 में राजस्थान के कौन से जिले में द्वितीय न्यूनतम प्रतिशत है? तो ये हो जाएगा इसमें जोधपुर हो जाएगा इसका। और उसके बाद में ये साइंस का क्वेश्चन आ गया। आगे हम चलते हैं, ये देखो गुरु गोलावर जन भागीदारी योजना का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये कौन सा हो जाएगा? गुरु गोवालर जन भागीदारी का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो इसका हो जाएगा ध्यान रखना बी नंबर हो जाएगा इसका, महात्मा गांधी जन भागीदारी योजना हो जाएगा इसका। उसके बाद में अपने चलते हैं राष्ट्रीय स्तर का फोरेंसिक साइंस संस्थान कहाँ शुरू किया गया? ये है तिरपन नंबर क्वेश्चन और वो है जोधपुर के अंदर। कहाँ पर इसका? जोधपुर के अंदर। बड़े ही शानदार करंट के क्वेश्चन, ये साइंस का क्वेश्चन आ गया। और आगे हम चलते हैं किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर किस स्थापत्य कला से संबंधित है? आपको पता है गुर्जर प्रतिहार से इसका संबंध है। ये देखो कौन सा यहाँ पे सुमेलित नहीं है ये पूछा गया है, तो मुर्रा भैंस की है, सोनारी भेड़ की, गोमट गोमट ऊँट की हो जाएगी, ये हो जाएगा इसमें नाचना ऊँट हो जाएगा। इसमें पूछा है सुमेलित नहीं है तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। उसके बाद में ये देखो मध्यकालीन पट्टा रेख से आप क्या समझते हैं? तो मेरे हिसाब से तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, बी पट्टा में लिखा हुआ निर्धारित कर, बाकी आप इसमें आप देख सकते हो। उसके बाद में अपने चलते हैं दुर्लभ बीमारियों से ग्रस्त बच्चों व वयस्कों के लिए क्राउड फंडिंग के लिए सरकार ने किस पोर्टल को लॉन्च किया? तो ये हो सकता है इसमें राज संबल, कौन सा हो जाएगा? राज संबल हो सकता है। बड़ा ही नया क्वेश्चन है थोड़ा इसमें। ढोला मारूरा दुआ के रचयिता कौन है? कवि कलोल। कौन है? ये अभी इसमें भी क्वेश्चन पूछा गया। जयपुर के हवा महल का निर्माण किसने करवाया? सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल का निर्माण करवाया। कितना शानदार। आलमशाही मुगलिया सिक्का राजस्थान में कहाँ प्रचलित है? तो ये तो जयपुर हो सकता है मेरे हिसाब से, तो आलमिया मुगल मुगलिया, बाकी मेरे हिसाब से जयपुर है, देख लेना आप। उसके बाद में देखते हैं अपने शुभ शक्ति योजना 2022 के अंतर्गत राजस्थान सरकार महिलाओं और बालिकाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पिचपन हज़ार रुपये इसमें वित्तीय सहायता दी जाएगी। कितने? पिचपन हज़ार रुपये। उसके बाद में ये मैथ का क्वेश्चन आ गया। बनास नदी त्रिवेणी संगम का निर्माण करती है बेड़च और मेनाल, ठीक है, बेड़च और मेनाल हो जाएगा। उसके बाद में अपने चलते हैं, ये साइंस का क्वेश्चन आ गया, ये भी साइंस का।
धन्ना भगत के गुरु कौन थे? रामानंद। कौन थे? धन्ना भगत के गुरु, इसमें रामानंद हो जाएगा। और अपने चलते हैं आगे करंट में, कौन सा कवि नहीं है इसमें? तो कवि नहीं है तो कवि आपको पता है विजय सिंह पथिक तो थे, जयनारायण व्यास भी हैं, माणिक्यलाल वर्मा भी हैं, लेकिन जनार्दन राय सागर है ये कवि नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। और ये देखो राजस्थान राज्य का प्रथम विश्वविद्यालय जिसे जनवरी 2022 के अपना पचहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया और वो है राजस्थान विश्वविद्यालय। करंट में आपने कितना, आपको कितना शानदार क्वेश्चन करवाया ये। एक ही आंदोलन के प्रणेता मोतीलाल तेजावत, ये कल परसों ही मैंने आपको करवाया था, जो आंदोलन किसान आंदोलन करवाई उसमें। संगीत नाटक अकादमी कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर। कहाँ पर है? संगीत नाटक अकादमी कहाँ पर स्थित है? जोधपुर के अंदर। और उसके बाद में देखो, ये देखो राजस्थान में निम्न में से खनिज का एकमात्र उत्पादक है, खनिज का एकमात्र उत्पादक है वोलेस्टोनाइट। कौन सा हो जाएगा? वोलेस्टोनाइट। इसमें वागड़ की मीरा, वागड़ की मीरा, गौरी बाई, गौरी बाई, वागड़ की मीरा। देखो कितना शानदार क्वेश्चन है। राजस्थान की कुल सीमा लंबाई कितनी है? कुल सीमा पिछली बार उसमें भी क्वेश्चन अभी फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, उनसठ सौ बीस किलोमीटर है कुल टोटल लंबाई इसकी। बूंदी रियासत के बड़ किसान आंदोलन का नेता कौन था? तो ये था न्यूनराम शर्मा। इसमें कौन था? बड़ किसान आंदोलन का न्यूनराम शर्मा। बिज्जी, बिज्जी किस साहित्यकार का उपनाम है? विजयदान देथा का। कितना शानदार क्वेश्चन, बिज्जी किस साहित्यकार का उपनाम है? विजयदान देथा का। अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी शालिनी पाठक जो हाल ही में चर्चा में थी, किस खेल से संबंधित है? ये थोड़ा नया क्वेश्चन आया, देखना पड़ेगा, बाद में अपने टेलीग्राम पे डाल देंगे इसको। अगले हम चलते हैं, सरिता मोर संबंधित है। सरिता मोर करंट की क्लास में अच्छी तरह से आपको बताया है। कुश्ती कहाँ से ये? कुश्ती से इसका संबंध है सरिता मोर का। अपने अगले चलते हैं, ये देख लेना परसेंटेज पूछा गया। दामना आभूषण आ चुका है ना, दामना नामक आभूषण उंगलियों में पहना जाता है। कहाँ पर है? उंगलियों में। आभूषण तो हर एक क्वेश्चन में पेपर में आ रहा है। उसके बाद में अपने चलते हैं, बजट वाला आ गया। जगदीप धनखड़ राजस्थान के रहने वाले हैं और ये भारत के उपराष्ट्रपति बने हैं, चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं। उसके बाद में अपने चलते हैं, स्वतंत्र बावनी किसकी है? बड़ा ही शानदार। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक गोविंदराज, ये पहले ही शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। स्वतंत्र बावनी किसकी है? तेज कवि जैसलमेरी। किसकी है? तेज कवि की है स्वतंत्र बावनी। उसके बाद में देखो, छगन बेग ने सरोदी में राजस्थान के किस क्षेत्र को चुना? तो खिंचन जोधपुर को चुना था। उसके बाद में राजस्थान में राजस्व बोर्ड की स्थापना कब हुई, ये आप चेक कर सकते हो। ये थे 100 क्वेश्चन जो लगभग मैंने करवा दिए अच्छी तरह से, करंट और जीके के तौर पे मैंने अच्छी तरह से करवा दिए। एक दो क्वेश्चन है वो थोड़े देखने पड़ेंगे क्योंकि नए क्वेश्चन एग्जामिनर की तरफ से। और पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। सभी विद्यार्थी वीडियो को एक बार लाइक और शेयर करेंगे। हमारी बुक में से और जो आरबीएससी बुक है सारे क्वेश्चन वहीं से वहीं आए हैं। Nanak classes Rajasthan current affairs नाम से बुक आपको मिलती है, सारे क्वेश्चन आपको हूबहू देखने को मिले हैं। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।